दोस्तों, न्यू आयुष्मान कार्ड बनने शुरू हो गए हैं और काफ़ी साथियों ने आयुष्मान कार्ड के लिए अप्लाई भी कर दिया होगा। आयुष्मान कार्ड ऑनलाइन अप्लाई करने के बाद साथ ही साथ हम अपना Ayushman Card download कर सकते हैं। ऑनलाइन कैसे डाउनलोड करेंगे और ए फोर साइज़ पेपर पर एक ही पेपर पर हम पांच आयुष्मान कार्ड कैसे प्रिंट कर सकते हैं, जानेंगे इस वीडियो में। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हमें इस वेबसाइट पे विजिट करना है। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, यहाँ से आप फिर विजिट कर पाएंगे। उसके बाद हमें क्या करना है, जो भी हमारी आईडी है, चाहे ऑपरेटर आईडी है या फिर सेल्फ यूज़र आईडी है या फिर हम CSC ऑपरेटर हैं, हमारे पास CSC आईडी है, तो हम वो यहाँ से सिलेक्ट करके लॉगिन कर लेंगे। तो जैसे मैं यहाँ पे ऑपरेटर आईडी है उसको मैं यहाँ पे लॉगिन कर लेता हूँ। और डाउनलोड करने का सेम प्रोसेस है दोस्तों, ठीक है। उसके बाद जैसे मैं अपना मोबाइल नंबर फिल करता हूँ और साइन इन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो मोबाइल पर ओटीपी आएगा, वो ओटीपी हमें यहाँ पे एंटर कर लेना है और साइन इन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ से देखेंगे दोस्तों हम हमारी आईडी यहाँ पे शो कर सकते हैं, दिख जाएगी यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे देखिए फर्स्ट ऑप्शन है PMJAY SECC data, उसके बाद सेकंड ऑप्शन है PMJAY consolidated data. यहाँ से हमने ऑनलाइन अप्लाई किया था। ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है उसकी मैं वीडियो बना चुका हूँ दोस्तों, वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप उसको देख करके ऑनलाइन अपना आयुष्मान कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं और लिस्ट में नेम भी चेक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आएंगे तो यूज़र एक्टिविटी में देखेंगे सर्च बाय बेनिफिशरी नंबर, और यहाँ पे लिखा हुआ है आयुष्मान कार्ड अप्लाइड हिस्ट्री, हमने कितने आयुष्मान कार्ड बनाए हैं वो यहाँ हिस्ट्री में देख सकते हैं। उसके बाद आयुष्मान कार्ड यूज़र हिस्ट्री, सबसे नीचे वाला ऑप्शन है सर्च बाय रेफरेंस नंबर। जब हम ऑनलाइन अप्लाई करते हैं तो हमारे सामने एक रेफरेंस नंबर जनरेट होके आता है, तो इस रेफरेंस नंबर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमें वो रेफरेंस नंबर है वो टाइप कर देना है। जैसे यहाँ पे रेफरेंस नंबर हमारा टाइप करेंगे उसके बाद हमें क्या करना है, सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। सबमिट करने के बाद हमारे सामने जैसे रेफरेंस नंबर टाइप किया तो वो रेफरेंस नंबर यहाँ पे शो हो जाएगा और यहाँ पे लिखा हुआ है card approved can be download, और यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आपको शो हो जाएगा। जैसे डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने जो आयुष्मान कार्ड हमने अप्लाई किया था वो यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो इस प्रकार से देखिए दोस्तों हमारे सामने आयुष्मान कार्ड है वो डाउनलोड हो चुका है। इसको मैं एक बार डेस्कटॉप पे सेव कर लेता हूँ और आपको ए फोर शीट पे पांच आयुष्मान कार्ड कैसे प्रिंट करने हैं वो भी आपको मैं बता देता हूँ। उसके बाद हम फोटोशॉप ओपन करेंगे, कंट्रोल ओ करेंगे तो यहाँ पे हमें डेस्कटॉप से अपना आयुष्मान कार्ड ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे रेजुलेशन है थ्री हंड्रेड रखेंगे और उसके बाद ओके करेंगे।
ओके करने के बाद देखिए यहाँ पे आयुष्मान कार्ड ओपन हो गया है। अब हमें कंट्रोल प्लस एन करेंगे, न्यू पेज ले लेना है और उसके बाद ए फोर शीट, फिर ओके करेंगे और यहाँ पे न्यू पेज को हमें यहाँ पे साइड में रख लेना है। उसके बाद हमें क्या करना है, कंट्रोल आर प्रेस करना है और यहाँ से रूरल लेंगे और एक छोटा सा मार्जिन हमें अपने पेज पे सेट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे सिलेक्ट टूल वाला ऑप्शन चूज़ करेंगे और यहाँ से हमारा आयुष्मान कार्ड है वो सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से मूव टूल है, मूव टूल लेके यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप यहाँ पे क्लिक करके हमें यहाँ पे छोड़ देना है और उसके बाद कंट्रोल टी प्रेस करेंगे और यहाँ पे विड्थ और उसके बाद हाइट है वो हमें यहाँ पे सेट कर लेनी है। सॉरी यहाँ पे दोस्तों एक्चुअल में 85 नहीं, थोड़ा ये कम हो गया। यहाँ से हमें क्या करना है, फिफ्टी फाइव नहीं, यहाँ पे विड्थ में हमें क्या करना है, 85 करना है, 85 एम एम और उसके बाद यहाँ पे हाइट में 55 एम एम कर लेना है। उसके बाद एंटर करेंगे तो यहाँ पे देखिए हमारा कार्ड का जो साइज़ है वो बन चुका है। उसके बाद यहाँ पे क्रॉप टूल करके क्लिक हमें डबल क्लिक करना है। उसके बाद दोबारा से सिलेक्ट टूल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से दूसरा वाला पार्ट है वो सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद एडिट में जाएंगे, स्ट्रोक पे क्लिक करेंगे और यहाँ से हमें एक स्ट्रोक दे देना है। यहाँ पे मैं विड्थ थ्री एम एम ले लेता हूँ, थ्री ले लेता हूँ सॉरी। उसके बाद यहाँ पे देखिए स्ट्रोक आ जाएगा और फिर मूव टूल से ड्रैग एंड ड्रॉप यहाँ पे रख लेंगे हम बैक वाला हिस्सा, ठीक है। उसके बाद फिर कंट्रोल टी टाइप करना है और यहाँ पे जो विड्थ है वो 85 एम एम और हाइट है 55 एम एम सेलेक्ट करेंगे, फिर एंटर करेंगे और यहाँ पे हमें इस प्रकार से रख लेना है। और ऐसे ही हमें क्या करना है, वन बाय वन अलग-अलग कार्ड को इस प्रकार से हमें सेट कर लेना है। तो अभी मैं इसको ही आपको पेस्ट और कंट्रोल कॉपी यानी कि पेस्ट कॉपी पेस्ट करके यहाँ पे रख के दिखा रहा हूँ, ठीक है। यानी कि एक ही सीट में हमारे पांच आयुष्मान कार्ड है वो आसानी से आ जाते हैं और ए फोर शीट में पांच आयुष्मान कार्ड हम प्रिंट कर सकते हैं। तो इस प्रकार से दोस्तों हम Ayushman Card download कर पाएंगे और इस प्रकार से यहाँ से आप प्रिंट कर सकते हैं। और आज की वीडियो आपको कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। किसी प्रकार का डाउट रहता है तो आप मुझे कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।